Welcome है आप सभी का मॉर्निंग की इस वीडियो में। और इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं crypto Market के बारे में, क्या कुछ crypto Market का हाल चल रहा है और क्या कुछ shiba inu का हाल चल रहा है और क्या shiba inu को लेके अपडेट्स आ रही हैं, सारी चीज़ें कवर करेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। और crypto Market भी अगर आज आप देखेंगे तो crypto Market भी यहाँ पे अच्छा चल रहा है, क्योंकि फाइनली 1.80 से लेके 1.87 ट्रिलियन डॉलर पे आए थे कल, आज फिर से 1.92 ट्रिलियन डॉलर पे वापस आ चुके हैं। और पूरा ग्लोबली crypto Market अगर आप देखेंगे 2.9% ऊपर, तकरीबन तकरीबन 3% पूरा ग्लोबली crypto Market ऊपर चल रहा है। तो फिर से मार्केट मोमेंटम पकड़ता हुआ और बिटकॉइन भी मोमेंटम पकड़ रहा है। अगर आप बिटकॉइन के लेवल देखें, जो बिटकॉइन ने 39,300 का लेवल दिखाया तो वहाँ से बाउंस बैक भी आया। कल भी 40,000 डॉलर पे था, आज आप देख सकते हो बाउंस बैक जो हम कह रहे थे कि बिटकॉइन आपको दिखा सकता है, और वो चीज़ हुई है। और बिटकॉइन सीधा आया 2.9% ऊपर ग्रीन में है और बिटकॉइन के जो लेवल्स हैं 41,282 पे आ चुके हैं फिर से। और देख लेते हैं बिटकॉइन ने पिछले 24 घंटे में क्या कुछ किया है। बिटकॉइन का चार्ट भी ज़रूरी है क्योंकि बिटकॉइन का मूवमेंट ज़रूरी है पूरी crypto Market के लिए। 41,300, अ, 200 ये लेवल चल रहे हैं और 41,451 का हाई बना चुका है, अपने हाई पे ही चल रहा है इस टाइम पे। और 39,000 आपको पता है, हमने जो लेवल देखा था वो तो आपको पता ही है। 3% बिटकॉइन के अंदर ग्रीनरी है। और अगर हम यहाँ पे बिटकॉइन का एक बार चार्ट देखें तो बिटकॉइन ने पिछले 24 घंटे में क्या किया है, तो बिटकॉइन के 24 घंटे के चार्ट में अगर आप देखेंगे ये फ्लक्चुएशन कुछ इस तरह का चार्ट है। हम, हम ट्रेड कर रहे थे 39 के लेवल पे, ये जो लेवल था ये 39 का लेवल था, इससे नीचे भी गया, थोड़ा सा स्लिप हुआ, लेकिन उसके बाद जो रिकवरी दिखाई है, जो बाउंस बैक दिखाया है बिटकॉइन ने, सीधा एक पंप दिखाया है 41,000 डॉलर का। ये जो सीधा बुर्ज खलीफा बनाया बिटकॉइन ने 41 का थाउजेंड डॉलर का बनाया और इसके बाद थोड़ा यहाँ ट्रेड किया तो इसके बाद 41,800 का भी हाई बनाया और 400 500 का हाई बनाया। उसके बाद अभी जो लेवल्स हैं वो यहीं पे ट्रेड कर रहे हैं 41,200 300 ये लेवल चल रहे हैं अभी बिटकॉइन के। तो काफ़ी अच्छी रिकवरी जो है बिटकॉइन ने करके दिखाई है। अगर हम इथीरियम को देखें, इथीरियम के प्राइस भी काफ़ी अच्छे नंबर, अ, हमको जो है इथीरियम के भी देखने को मिल रहे हैं। थ्री थाउजेंड डॉलर पे इथीरियम चल रहा था, लेकिन आज अगर आप देखेंगे थ्री थर्टी वन हंड्रेड पे आ चुका है, 3111 पे जो है ट्रेड कर रहा है, 1.8% इथीरियम भी ऊपर गया है। और अगर आप देखें B N B coin four twenty one dollar पे है और हल्की फुल्की ग्रीनरी बी एन बी coin में भी। इसके अलावा एक्स आर पी में भी आप देखेंगे 2.4% एक्स आर पी भी ऊपर है, सोलाना भी 2.8% ऊपर है, 106 डॉलर की हो चुकी है। अ, और अगर हम टेरा को देखें तो टेरा 88 डॉलर पे जो है ट्रेड कर रही है, काफ़ी लो लेवल है, अभी भी 3.4% ऊपर चल रही है। कार्डानो भी 2% है, एवालॉन्च 5% ऊपर चल रही है, 81 पे आ चुकी है 77 से। तो ये कुछ करेंसीज ऐसी हैं जो आपको 100 डॉलर भी क्रॉस करती हुई दिख सकती हैं, शॉर्ट टर्म के अंदर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। मार्केट जरा सा मोमेंटम पकड़ता है तो ये 100 डॉलर के लेवल को क्रॉस कर सकती हैं। डॉज कॉइन भी हल्का फुल्का ग्रीन में है। इसके अलावा अगर हम पोलका डॉट देखें 2% चल रही है पोलका डॉट भी। और इसके बाद आ जाते हैं shiba inu पे। shiba inu अगर आप देखें अच्छी रैली हमको दिखाई 35% की रॉबिनहुड की लिस्टिंग की, लेकिन बहुत सारे लोग कह रहे हैं अभी भी कुछ बड़ा हुआ नहीं shiba inu के साथ, और बिल्कुल सही बात है, बड़ा हुआ नहीं। इसका मतलब ये नहीं कि बड़ा हो नहीं सकता, बड़ा हो सकता है, थोड़ा सा वेट करना पड़ता है। कभी-कभी क्या होता है, लिस्टिंग अगर आप देखें उस टाइम पे लिस्टिंग होती तो बेनिफिट कुछ और ही मिलता, क्योंकि उस टाइम पे shiba inu की इतनी बढ़िया रैली ऑलरेडी चल रही थी और रॉबिनहुड की हाइप भी बन रही थी। और 35% भी अगर shiba inu ने पंप करके दिखाया है तो वो एक छोटी चीज़ नहीं है। बहुत सारे लोगों ने सेल कर दिया shiba inu को, प्रॉफिट बुक किया और निकल गए, ठीक है। तो सेलिंग भी होती है यहाँ पे, जब सेलिंग होती है, जब सेलिंग ज़्यादा हो जाती है, सेलिंग प्रेशर हो जाता है, तो यहाँ पे ये चीज़ भी हो जाती है। और अगर आप देखें किस तरह वेल्स ने ट्रांजैक्शन किए हैं, वेल्स ने किस तरह से बाइंग की है, 1 ट्रिलियन से भी ज़्यादा टोकन्स की बाई की है, बाइंग की है shiba inu की। करंट प्राइस देखें तो अच्छी सीरीज चल रही है 26 की, 21, 22 पे हम ऑलरेडी आ चुके थे, 26 पे आ चुका है 0.000026 और 21 पे हम ऑलरेडी पहुंच गए। 30 का हाई बना के आया, हल्का फुल्का डाउन में है, फिर से पंप आ सकता है, ठीक है। रैली अभी ओवर नहीं हुई है क्योंकि वॉल्यूम्स काफ़ी अच्छे आ रहे हैं shiba inu में। 17,06,000 लोगों ने इसको ऐड कर लिया वॉच लिस्ट में। 0.00002784 ये हाई बनाया, 2576 का लो बनाया। shiba inu का चार्ट देखें हम एक दिन का, तो ये जो हाई चल रहा था shiba inu का, ये जो बुर्ज खलीफा बना दिया था, टॉप पे चल रहा था, 3 से 30 की सीरीज़ टच करने के बाद ये जो लेवल है कल हमको दिखने को मिल रहे थे 27, 26, और तो वहाँ से प्राइस डाउन हुआ है और अभी वहीं पे प्राइस स्टेबल हो गया है, 26 की सीरीज़ पे स्टेबल हो गए हैं shiba inu के प्राइस, और यहाँ से फिर से पंप आ सकता है, ठीक है। जिस तरह shiba inu की इस टाइम पे हाइप चल रही है और जिस तरह से आ, जो है अगर आप देखेंगे वॉल्यूम आ रहा है, अगर आप देखें इस टाइम पे ट्रेडिंग नहीं हो रही है, लेकिन यहाँ पे ट्रेडिंग फिर से स्टार्ट हो सकती है। ट्रेडिंग का कुछ भी हो सकता है। अभी आपको रेड में दिख रही है तो अभी 2 घंटे में आपको ग्रीन में भी दिख सकती है, ठीक है। तो ये क्रिप्टो मार्केट की एक खासियत आप कह सकते हो। लेकिन shiba inu अभी यहाँ पे ऑलमोस्ट थोड़ा सा डाउन है, ठीक है, हल्का फुल्का। ये कुछ करंट एक्शन है क्रिप्टो मार्केट और shiba inu के। तो कल हमने आपको एक अपडेट दिया था, एक तो स्मिथ कंपनी थी ऊबर स्मिथ, और एक थी रैपी, मैक्सिको की कंपनी, डिलीवरी कंपनी है ये, और इन दोनों ने क्रिप्टो पेमेंट एक्सेप्ट की थी। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे और रैपी को भी टैग किया गया है यहाँ पे, और बिट्सो को भी टैग किया गया। बिट्सो मैक्सिको की एक्सचेंज है, रैपी मैक्सिको ये डिलीवरी कंपनी है मैक्सिको की, इसने क्रिप्टो पेमेंट एक्सेप्ट किया है। Such a good news, surely the initiative will grant more adoption SHIB. तो मैक्सिको ये कंपनी का अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये है रैपी मैक्सिको और इसने जो है एक्सेप्टेंस किया है कल क्रिप्टो पेमेंट्स का। और अब हम आ गए हैं शिब द मेटावर्स के ऑफिशियल पेज के ऊपर। जिस तरह से आपको पता है कि shiba inu का चल रहा है यहाँ पे आ, जो मेटावर्स का जो बिड इवेंट है वो चल रहा है। और अगर आप देखेंगे hey Shib army are you in Shib dot I O, जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जो बिड इवेंट चल रहा है 72 आवर्स के लिए। Metaverse bidding war currently tell us about, we just surpassed over 4500 plus transactions, so things are heating up. तो इनका अभी तक अब ट्रांजैक्शंस का नंबर देखेंगे वो 4500 से भी ज़्यादा का ट्रांजैक्शंस हो चुके हैं। और remember this event will end in less than 72 hours. तो 72 आवर के लिए इवेंट है और हो सकता है ये इससे कम टाइम में ही ख़त्म हो जाए, जितनी भी ये बिड इवेंट के अंदर लैंड रिलीज रिलीज़ की गई हैं ख़रीदने के लिए। तो बिल्कुल अगर हम ऑफिशियल वेबसाइट पे आए हैं शिब डॉट आई ओ पे, अगर आप यहाँ देखें 72 आवर्स के लिए पहला ये बिड इवेंट चलेगा। इसके बाद यहाँ पे आएगा होल्डर्स इवेंट जो सेवन डेज़ के लिए रहेगा, वो रहेगा लीश और शिबोशी के जो होल्डर हैं उनके लिए, और सेवन डेज़ तक वो जो है यहाँ पे कर सकते हैं परचेज लैंड का। उसके बाद लास्ट में आएगा पब्लिक सेल। ये वाली सेल जो है सभी के लिए होगी, जिस जिसके पास लीश है, शिबोशी है तो भी ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है। मतलब जिनके पास नहीं है ना वो भी इस, इस पब्लिक सेल में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और ये सभी के लिए सेल रहेगी, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें चल रही हैं। अभी जो पहला इवेंट है वो बिड इवेंट चल रहा है और 72 ये कल से स्टार्ट हुआ है तो अभी 72 आवर्स कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है। तो जो रॉबिन हुड के ओनर हैं, रॉबिन हुड के फाउंडर हैं, उनके पहले ट्वीट नहीं आते थे मीम कॉइन shiba inu से रिलेटेड। अब कुछ ऐसे ट्वीट्स भी आ रहे हैं रॉबिन हुड के ऐप से भी, खुद से भी ट्वीट आ रहे हैं। क्रिप्टो प्लस अगर आप देखेंगे डॉग ब्रीड्स, तो डॉग ब्रीड्स जितने भी ये डॉग टोकन्स हैं, मीम कॉइन्स हैं, जिन जिनका एक जैसे shiba inu है, डॉज कॉइन है, वैसे ही अगर आप देखेंगे क्रिप्टो डॉग ब्रीड्स तो यहाँ पे द फ्यूचर इज़ नाउ, यहाँ पे अगर ये देखें तो फ्यूचर इज़ नाउ यहाँ पे कहा गया है इनकी तरफ से। तो कहीं ना कहीं पहले ट्वीट इतने नहीं आते थे, लेकिन जब से लिस्ट कर दिया shiba inu को, अब यहाँ पे खुल के ट्वीट आने लग गए हैं। और पहले कहीं ना कहीं ट्वीट करने से भी बचा जा रहा था क्योंकि उनको पता है कि लिस्टिंग नहीं किया है तो एक ही क्वेश्चन होगा सभी का कि लिस्ट कब कर रहे हैं shiba inu को। तो अब फाइनली यहाँ पे कुछ ऐसे पॉजिटिव ट्वीट्स भी आ रहे हैं कि फ्यूचर तक की बातें निकल के आ रही हैं क्रिप्टो और डॉग ब्रीड्स, मतलब जितने भी मीम कॉइन्स हैं या आ, तो ये सब चीज़ें हैं ट्वीट को लेके। और तो जैसे कि आप आप सबको पता है कि shiba inu ने कल परसों जो रैली दिखाई है रॉबिनहुड की लिस्टिंग के बाद, तो कॉइन ऑफ द डे भी ये रहा है। इसके अलावा अगर आप देखें क्रिप्टो एट्स की तरफ से ये अपडेट्स हैं, coin of the day Shiba Inu भी रहा था। और टॉप ट्रेंडिंग सर्चेज देखें, चाहे आप कॉइन मार्केट कैप देख लें, चाहे आप कॉइन गेको देख लें, जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं ट्रेंडिंग सर्च के अंदर भी shiba inu आ रहा है। यहाँ पे भी इनकी जो ट्रेंडिंग सर्चेज हैं उसके अंदर भी आ रहा है यहाँ पे, और shiba inu का नाम इसमें भी है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे लूनर क्रश का भी देखेंगे तो लूनर क्रश की वजह top ten coins by Lunar Crush, तो यहाँ पे shiba inu भी अगर आप देखेंगे टॉप पे है। इसके अलावा अगर आप top gainers of the day देखेंगे तो shiba inu है, ठीक है। ये चारों लिस्ट के अंदर shiba inu छाया हुआ है और कहीं ना कहीं जो रैली दिखाई थी उसका बेनिफिट ये होता है कि shiba inu हर लिस्ट में आज तो आ भी जाता है और अपनी टॉप पे जगह भी बना लेता है। ये चीज़ हमको देखने को ज़रूर मिलती है जब shiba inu में पंप आता है। तो जो लीड डेवलपर हैं shiba inu के सातोशी कुसामा, वो यहाँ पे कुछ कह रहे हैं और किसके ऊपर कह रहे हैं सारी चीज़ें, ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। अगर आप देखें यहाँ पे, पहले मैं आपको एक ट्वीट दिखा देता हूँ। Former CEO Jack Dorsey was not happy about Robinhood listing Shiba Inu. मतलब रॉबिनहुड की जो लिस्टिंग हुई है shiba inu की, रॉबिनहुड पे जो लिस्टिंग हुई है, जो फॉर्मर Twitter के सीईओ हैं जो रह चुके हैं जैक डोर्सी, वो हैप्पी नहीं है, वो खुश नहीं है कि shiba inu रॉबिनहुड पे लिस्ट हुआ है, उनको खुशी नहीं हुई इस बात से, ठीक है। इसके अलावा एक एक जो है स्टेटमेंट और आया था जैक डोर्सी की तरफ से, I have zero interest in cryptocurrencies. मतलब जैक डोर्सी ये वही जैक डोर्सी हैं जिनका पिछले साल एक इवेंट भी हुआ जिसमें elon musk, कैथी वुड और ये Twitter के उस टाइम पे सीईओ थे, तब इन्होंने एक इवेंट किया था बिटकॉइन को लेके। उसके बाद काफ़ी अच्छी ग्रीनरी मार्केट में आई थी एक दो महीने के बाद, और मतलब काफ़ी अच्छा मार्केट चलने लग गया था। तब तो बहुत अच्छी अच्छी बातें मतलब चल रही थी जैक डोर्सी की तरफ से बिटकॉइन की, बिटकॉइन को लेके। अब यहाँ पे दो स्टेटमेंट आए, एक तो I have zero interest in cryptocurrency, मतलब cryptocurrency में इंटरेस्ट नहीं रह गया जैक डोर्सी को अब, और दूसरा shiba inu की लिस्टिंग से जैक डोर्सी यहाँ पे खुश नहीं है। इसके बारे में यहाँ पे सातोशी कुसामा ने कुछ कहा है, guess this explains why I can not get verified. तो अभी तक इनका जो अकाउंट है वो वेरीफाई भी नहीं हुआ है। Hey Elon Musk, as a Twitter user with almost a million followers, you think I would able to easily be verified as myself? That's okay, I will just focus on shib.io and the metaverse. तो यहाँ पे ये कुछ चीज़ें चल रही हैं, मतलब elon musk भी आपको पता है डॉज को इनको Support करते हैं, लेकिन इतना यहाँ पे ये कह रहे हैं कि मैं अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ, अकाउंट वेरीफाई नहीं हुआ।
और ये कहीं ना कहीं बड़े स्टेटमेंट हैं जैक डोर्सी की तरफ से, वो रॉबिनहुड की लिस्टिंग से खुश ही नहीं है, मतलब shiba inu की। और ये सब कुछ चीज़ें चल रही हैं। सातोशी कुसामा की तरफ से भी रिप्लाई दिया गया है जैक डोर्सी को। तो जो मेटावर्स की लैंड का जो सेल इवेंट स्टार्ट हुआ है, बिड इवेंट स्टार्ट हुआ है, उसके अंदर अगर आप बिड देखेंगे तो बिड टू इथीरियम से क्रॉस कर गई है, मतलब टू इथीरियम से भी ऊपर पहुंच गई है। और आप देख सकते हो कितनी हाई बिड जा रही है shiba inu की सेल लैंड के लिए। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा बिड यहाँ पे इंक्रीज़ होती हुई लैंड वाला जो इवेंट चल रहा है। और अब तक वेल ने जितना भी shiba inu बाय किया सबका अपडेट हमने आपको दिया है। बॉम्बर वेल ने परसों भी ट्रांजैक्शन किया था, कल भी ट्रांजैक्शन किया था। 217 बिलियन 216 बिलियन के करीब कल भी खरीदे थे shiba inu. और टोटल इस वेल ने 917 बिलियन shiba inu जो है, अगर आप देखेंगे टॉप वेल्स एक्यूमुलेटेड 917 बिलियन, लेकिन जो टोटल बाइंग हुई थी वो दो दिन के अंदर एक ट्रिलियन से भी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है जो बाइंग हुई है। तो ये ट्वीट आया डेविड गॉक्स्टीन की तरफ से। ये वही डेविड गॉक्स्टीन है जिन्होंने 29 दिसंबर 2021 को ईयर एंड होने से दो दिन पहले एक एएमए सेशन किया था shiba inu टीम के साथ। और उस एएमए सेशन के बाद बहुत अपडेट्स आई थी, रोड मैप को रिलीज़ किया गया 2022। तो इन्होंने shiba inu की टीम के साथ एएमए सेशन किया है, तो इनको सब चीज़ें पता है और कहीं ना कहीं ये इस चीज़ को कह रहे हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पे ये पूरे चांसेस हैं। I don't believe SHIB will hit one dollar. तो इनको लगता है कि shiba inu, इनको नहीं लगता है, इनको बिलीव नहीं है कि shiba inu वन डॉलर को हिट करेगा, but I can see it touching zero point zero zero one dollar. ये वाला प्राइस भी अगर हिट कर लेता है जल्दी तो ये भी एक अच्छा लेवल होगा। और ये इनका पर्सनल ओपिनियन है, ठीक है। अगर आप देखें वन डॉलर का लेवल इनको नहीं लगता कि हिट करेगा, आ, कर तो सकता है लेकिन इतनी जल्दी इनको लग रहा है कि नहीं करेगा। ये एक बड़ा स्टेटमेंट है डेविड गॉक्स्टीन की तरफ से। पिछले 24 घंटे में अगर बर्निंग का नंबर देखें shiba inu की तो 134 मिलियन shiba inu सप्लाई से बाहर जा चुके हैं, बर्न हो चुके हैं, सर्कुलेशन से बाहर हो चुके हैं। और 134 मिलियन का नंबर हमको देखने को मिला है पिछले 24 घंटे के अंदर। तो आगे हैं shiba inu के इंडियन रुपीज़ के चार्ट में, जो सीरीज़ हमको 17 तक पहुंचती हुई दिख गई थी, लेकिन फिर से shiba inu 23 तक भी गया। अगर आप देखेंगे वन डे का चार्ट देखेंगे 2021, वन वीक का देखेंगे 17 से लेकर 23 का, ये जो बुर्ज खलीफा बनाया shiba inu ने रॉबिनहुड लिस्टिंग के बाद, ये लो गया। और जिसने इस लो पे बाय किया, अगर आप खुद सोचो जिसने इस लो पे बाय किया और यहाँ तक प्राइस चला गया तो उसने सेल कर दिया, बहुत सारी सेलिंग भी हुई, तो सेलिंग भी होती है और फिर से पंप आ सकता है, इसमें कोई शक वाली डाउट वाली बात नहीं है। तो ये कुछ प्राइस चल रहे हैं, 20 की सीरीज़ पे चल रहा है। आई होप इस वीडियो में आप सारी चीज़ें समझ गए होंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है, ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ भी इंपॉर्टेंट जो अपडेट रहता है आपको मिलता रहता है। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।